आप लोग एशलीन को कॉन्ग्रेचुलेशन ज़रूर देना, आप कमेंट्स में कॉन्ग्रेचुलेशन लिख सकते हैं एशलीन के लिए। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? उम्मीद करता हूं सब ठीक होंगे। और काफ़ी सर्दी बढ़ रही है, यहाँ पर तो बारिश भी हो रही है। क्या आपके यहाँ भी बारिश हो रही है? और दोस्तों एशलीन जब इंडिया वापस, मतलब अमेरिका से इंडिया आई थी तो वो जॉब कर रही थी वहाँ पर, और इंडिया आने की वजह से उनको ये जॉब छोड़नी पड़ी थी और उनकी जगह उन्होंने किसी और को ट्रेनिंग दी थी और उस लड़की ने उनके जगह जॉब स्टार्ट की थी। तो अब जब इंडिया से एशलीन वापस गई यूएस में तो उनके पास कोई जॉब नहीं थी, यानी कि अर्निंग का भी कोई सोर्स नहीं था। इसलिए जॉब का होना बहुत ज़रूरी था। बिना जॉब के वहाँ काम नहीं चल सकता, हर रोज़ बहुत ज़्यादा खर्च होता है, रेंट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। और दोस्तों तो एशलीन ने फिर से Jobs के लिए अप्लाई किया, लेकिन इस दौरान जब उनके पास एक महीना जॉब नहीं थी, उन्होंने अपनी कुछ वहाँ पर कुछ Jobs होती हैं जो वो आ, मतलब टेम्परेरी बेस पर होती हैं, उनको उन्होंने किया और अपनी अर्निंग स्टार्ट की। लेकिन जो उन्होंने जॉब अप्लाई कर रखी थी वो सेम जॉब के लिए फिर से उनको ऑफर आ गया जहाँ पर वो पहले काम करती थी, जो एज ए लाइक ये कोई लीगल अथॉरिटी वाला ऑफिस है, लीगल एडवाइजर्स का, तो वहाँ पे उनको फिर से जॉब मिल गई है। और ये काफ़ी अच्छी जॉब है, काफ़ी अच्छी अर्निंग्स होती हैं इसमें। ये समझ लीजिए कि पंद्रह डॉलर से बीस डॉलर, अब पंद्रह सोलह डॉलर तो कंफर्म है कि पर आवर मिलते हैं। और वो जो डे बाय डे का उनका सिस्टम होता है उसमें काफ़ी अच्छी अर्निंग्स हो जाती हैं, तो ढाई तीन हज़ार डॉलर्स इस जॉब में मिल जाते हैं। तो मेरे कहने का मतलब यही था कि आप लोगों को सूचना देना, कॉन्ग्रेचुलेट आप कर सकते हैं एशलीन को कि उनको फिर से जॉब मिल चुकी है। तो दोस्तों यही अपडेट शेयर करनी थी, उम्मीद है आप सब लोगों को खुशी महसूस हुई होगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगले व्लॉग में, कुछ नई इन्फॉर्मेशन हम लेके आएंगे। अभी हम आ, बाहर आप Jobs कैसे ले सकते हैं अमेरिका में, आपको जॉब कैसे मिल सकती है, आ, स्टडी वीज़ा पे आप कैसे बाहर जा सकते हैं, ट्रैवल वीज़ा पे कैसे बाहर जा सकते हैं, इस पे भी हम कुछ वीडियोस तैयार करेंगे ताकि आप लोगों को कुछ मदद मिल सके। और ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, डोंट आप घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको पूरी जानकारी सही सही दी जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और हाँ दोस्तों, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, फेसबुक पर फॉलो कर लेना, वहाँ कुछ और जानकारी भी हम अपडेट करते रहते हैं।